घर में पड़ी ऑयल की बॉटल से बनाएँगे एक सुंदर सा बर्ड हाउस। इस तरह से बॉटल को हमने कट कर लिया और ऊपर वाले हिस्से में कुछ इस तरह से गोल काट लिया और इसे चिपका लिया। अब इसे हम ग्लू गन से चिपका लेंगे। मजबूती के लिए इस तरह की टेप से हम अच्छे से फिक्स कर लेंगे ताकि ये टूटे नहीं। अब यहाँ पर जूट के कपड़े से आप इसको रैप कर दीजिए, मैंने भी कर दिया है। जूट नहीं हो तो आप कोई भी पुराना कपड़ा यूज़ कर सकते हैं। अपनी ग्लू गन से इसे अच्छे से चिपका लें, कट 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 करके इसको काट लें और फिर से इसे हमें चिपका लेना है। ग्लू गन से बहुत आसानी से चिपक जाता है, आप चाहे तो फेविकॉल से भी चिपका सकते हैं। सावधानी की बात यह है कि ग्लू गन बहुत गर्म होती है और उससे अपने हाथों को बचाना चाहिए। इस तरह से गोल कट कर लिया और अच्छे से फिक्स कर लिया। चलिए अब नेक्स्ट काम यह है कि इस तरह की जो सुतली होती है, जो हमें स्टेशनरी से मिल जाती है, तो आप इस तरह की सुतली से इसे अच्छे से रैप कर लें। मैंने भी कर लिया है। और इसके बाद नेक्स्ट स्टेप ये है कि थोड़ा हमें ऊपर तक रैप करना है। अब इसके होल के ऊपर हम इस तरह से डेकोरेट कर लेंगे। कुछ भी आप फ्लावर लगा सकते हैं, आर्टिफिशियल प्लांट्स लगा सकते हैं। और इसको ग्लू की सहायता से मैंने झटपट झटपट चिपका लिया है। यहाँ देखिए, अब ये जो रोप है इसका हम इस्तेमाल करेंगे। ये जूट रोप स्टेशनरी से मिल जाती है। इस तरह से आप लेंथ ले लीजिए और बहुत सारे इसको फोल्ड करते हुए इसको सेंटर से हमें बांध लेना है। पहचान गए होंगे कि अब हम क्या बना रहे हैं, इसकी छत बना रहे हैं। और इसको इस तरह से कट कर लीजिए। इसको जब हम कट कर लेंगे तब ये कुछ इस तरह से हमें मिल जाएगा। हर बल को हम हाथों से खोल लेंगे और खोलते ही ये बड़ी ही फ्लफ़ी सी आपको दिखने लग जाएगी। अब इस तरह से करके आराम आराम से इसको खोल लीजिए। अब इसकी थोड़ी कंघी कर दीजिए। कंघी करने से इस घना हो जाएगा ये और देखने में भी सुंदर लगेगा। अच्छे से कंघी करें आप, इसकी मोटे दांत वाली कंघी ले लें और उससे कंघी कर दें। मैंने भी कर दी है और यहाँ पर जो फूसड़े से निकल गए हैं ये भी बड़े काम के हैं। ढक्कन के ऊपर मैंने छेद कर लिया, सिलाई को गर्म कीजिए और एक छेद कर लीजिए। सूतली को हम इस तरह से पिरो लेंगे और दो तीन बार गांठ लगा के एक मोटी सी नॉट लगा देंगे यहाँ पर। और फिर उसके बाद अगर आप चाहें तो कोई स्टोन बांध सकते हैं या कोई हुक बांध सकते हैं ताकि ये इसमें से निकले नहीं। इस तरह से बांध देने के बाद हमें इसको खींच लेना है और जो हॉट ग्लू है उससे हमें अच्छे से फिक्स कर देना है, बिल्कुल भी नहीं निकलेगी ये। देखिए आप कितनी मजबूती से ये बन गई है। अब हॉट ग्लू से हमने चिपका ली है और चिपकाने के बाद इसे प्रेस कर देंगे ताकि ये अच्छे से चिपक जाए। अब यहाँ पर इसके नेक पर भी मैंने हॉट ग्लू लगा दी है ताकि ये मजबूती से इसमें फिक्स हो जाए और चाहे आंधी है तूफ़ान है बिल्कुल भी ना ये हिले और ना ही ये इससे अलग हो। बस इस तरह से मैंने टाइट कर दिया है।
ये देखिए, इस तरह से दिखेगा। और ये जो अब थोड़ी सी और ग्लू लगाएँगे यहाँ पर, और एक सिरा इसका और एक सिरा इस छत बनाने के लिए एक सिरा तो हम इसमें से ले लेंगे और एक सिरा लेंगे उसका, इस तरह से हम फिक्स कर देंगे और फिक्स करने के बाद इसे अच्छे से ग्लू से हम चिपका लेंगे। बिल्कुल आराम से, बिल्कुल बोतल के साथ हमें चिपका लेना है और दोनों सिरों को अच्छे से बाँध भी लेना है ताकि ये बिल्कुल भी ना निकले। अब इतनी मजबूती हो गई है कि तूफ़ान आए चाहे कुछ भी आए, ये ये बर्ड हाउस नहीं गिरेगा। अब इसको हमने अच्छे से चिपका लिया है और इसकी जो सिरे हैं इसके ऊपर हमने ये नॉट लगा दी है। ये देखिए, इस तरह से हम नॉट लगाएँगे और नॉट लगाने के बाद अच्छे से इसको कस लेंगे। अब देखो कितनी टाइट से मैं बाँध रही, बिल्कुल भी नहीं गिरेगा ये और ना ही इसकी नॉट खुलेगी। इसे दो, चार, छः जितनी नॉट लगानी है उतनी आप लगा दीजिए। छत को हम इक्वल करने के लिए इसको कट कर देंगे और बन गया हमारा सुंदर सा बर्ड हाउस। बर्ड हाउस देखने में बहुत सुंदर लग रहे हैं। आप इसको कहीं भी डेकोरेशन के लिए लगा सकते हैं, आप अपने गार्डन में लगा सकते हैं। मैं इसको गार्डन में यूज़ करूँगी। ये मुझे बहुत अच्छे लग रहे हैं। मेरे गार्डन में बहुत सारी बर्ड्स आती हैं, देख के खुश हो जाएँगी। कोई ना कोई बर्ड तो इसमें रहने ज़रूर आएगी। अब यहाँ देखिए, ये कितने सुंदर लग रहे हैं। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। और बर्ड्स हमारे गार्डन में आती हैं, हमारे घर आती हैं तो हमें बहुत अच्छा लगता है। और गौरैया जैसी चिड़िया जो कि अब ख़त्म हो रही हैं, उनको बुलाने का भी ये अच्छा तरीका है। तो बिल्कुल ट्राई कीजिए। मिलती हूँ अगली वीडियो पर किसी नए क्राफ्ट के साथ। Bye bye.